हलो इस्टुएंट्स मैं आज आप लोग को 12th क्लास की बिजनेस टेड़ी प्रावंगा मैंसेल्फ नदीम असन और हम पहले सलेबस समाझ लेते हैं क्लास का बिजनेस टेड़ी का जो सलेबस है बच्छो वो सलेबस हमारा इस तरह से है कि हमारे पास चैप्टर वाई है हमारे पास 12 चैप्टर है और उनके बाकायत अब मार्क्स है जो आप देखेंगे यूविल चेक दें कि अधा मीनिक एंपोर्टन्स ऑफ मैनेजमेंट जहां की मांस है दूसरा है फ्रिंसपल औफ मेनेजमेंट जहां पर हम हेंड रिफियॉल्ट के प्रेंश्ट की टेक्निक को पढ़ेंगे और यह वाले हैं हमारे six marks है इसके बात है business environment business environment जिसमें हम business की different environment के factor उसके micro factor macro factor impact liberalization globalization globalization social environment यह सारी चीज़े जितने भी environment के इसके बाट है हम वो ब्रीज में बाएंगे यह हम इसके बात है planning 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 में हम क्या पढ़ेंगे कि planning क्या है इसका nature क्या है planning का process क्या है इसकी importance क्या है इसकी limitations क्या है different type of plan क्या है जो plan क्या है रहेर की है उसको हमें इसमें पढ़ना है यह six marks का है फिर उसके बाद आएगा हमारा organizing organizing में हमने सबसे पहले organization क्या है organization की importance क्या है उसके organization के type formal in formal organization क्या है फिर उसके बाद जो तो हमारे सिर्फ में हैं यहाँ हमें सारा सराफ है इस समझना है इसके बाद फिर हमारा training के method यह सारी चीज़े पढ़ने हैं, फिर हमारा chapter आएगा, 7th directing, जो डारेक्टिंग जो चैप्टर है, बच्छों, उप में हमें यह सीखना है, कि directing क्या होती है, directing basically combination है, 5 tools का, जिसमें supervision, leadership, communication और motivation, यह सारी चीज़े मिलाकर के, सारे में 8 marks का हो जाएगा, और फिर लास्ट में है, controlling, controlling जिसमें, controlling जाएगा, उसका nature क्या है, उसका process क्या है, controlling by exception क्या है, critical path control क्या है, यह सारी चीज़े हम बढ़ेंगे, 6 marks की, तो यहां बच्छों, हमारी first book complete हो जाती है, और इसके बाद आती है, हमारी second book जिसमें, इसमें, द दोनों chapter, एक साथ combination में है, 50 marks है, अब यहां पर जो financial management है, इसमें हमने क्या पढ़ना है, financial management क्या है, financial management क्या है, एक business organization में financial management जो है, वो किस तरह से काम करता है, working capital क्या है, fixed capital क्या है, उसकी requirement क्या है, इन सब चीजों के बारे में हमने जहां पर पढ़ना है, इसके बाद बचो financial market है, financial market में हमने यह पढ़ना है, financial market क्या होती है, यानि एक ऐसी market जिसके दुरूँ आप एक companies को short term, mid term और long term fund available होते हैं, इसमें वो shares, adventures, adventures, money market के tools, यह सारी चीज़े हमें इसमें discuss करने हैं, उसके बाद है marketing management, जो के सबसे बड़ा chapter है, marketing management में हमने पढ़ना है कि marketing management क्या है, marketing management का scope क्या है, marketing management के 4 piece क्या है, marketing management के 4 piece में, price mix है, production mix है, physical distribution और promotion है, advertising है, advertising के feature है, फिर advertising का impact है, क्या advertisement एक social waste है, फिर हमें यह बढ़ना है, sales promotion इसकी technique, salesmanship, उसके क्या qualities होनी चाहिए, यह सब चीज़े, फिर यह पूरा process है, और last में हैं बच्चों हमारा Consumer Protection Act 1986, जिसमें हमें बताया, as a consumer हमारे क्या-क्या right है, क्या-क्या responsibility है, और हमारे क्या-क्या remedies है, अगर हमारे साथ कुछ ऐसा होता है, को violation होता है, तो अगर आप देखेंगे बच्चों, तो यहां पर यह शुरू से लेकर, यह सारे 12 chapter मिलाकर हमारे पास हो जाते हैं, 80 marks के, अब जबी 80 marks के हो जाते हैं, तो बागी 20 marks कहां है गी हमारे, तो बागी 20 marks के लिए आपके पास आता है, आपका, आपका, प्रोजेक्ट है, वाय वाय है, और जो आपका एक test होगा, वो है, वो मिलाके 20 marks है, तो जब वो मिलाके 20 marks है, तो जो 20 marks है, तो जो 20 marks है, वो मिलाकर के यहां पर आकर यह पूरा 100 marks हो जाता है, आप यहां सवाल यह है, कि कौन सा कितने question हैं, कितने number के हैं, तो वो जो questions है, number of questions हैं बच्छों, वो total number of questions हैं हमारे पास यहां पर 34, अब यह 34 कैसे बने हैं questions यह, सबसे पहले हमारे पास 20 questions आएंगे, यह M secure, जो आज आप M secure देख रहे हैं, जिसके चार आपके बास option होते हैं, और एक आपको सही option को answer देना होता है, तो 20 questions है, 1 मास के 20 मास के हो गए, फिर 5 question है, 3 मास के, वो 15 मास के हो गए, 3 question है, 4 मास के, जो के 12 मास के हो गए, फिर 3 question है, 5 मास के, जो के 15 मास के हो गए, और 3 question है, 6 मास के, यह 18 question हो गए, 18 मार्स हो गए तो टूटल मिला कर ये 80 हो गया यानि 34 कोश्चन 80 मार्स के हो गए प्रोजेक्ट S plus Viber मिला कर 20 तो हमारा यहाँ पर पूरा सलेवस कवर हो जाता है 100 मार्स का इट में हमने क्या करना है आने वाली क्लासिज में हम ये पूरा सलेवस एक एक करके हम करेंगे और नेक क्लास में हम शुरू करेंगे Meaning and Importance of Management